लीजिए सुनिए मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, सेवा सदन के ग्यारहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। दरवाजे पर आकर सुमन सोचने लगी कि अब कहाँ जाऊँ। गजाधर की निर्दयता से भी उसे इतना दुख न हुआ था जितना इस समय हो रहा था। उसे अब मालूम हुआ कि मैंने अपने घर से निकलकर बड़ी भूल की। मैं सुभद्रा के बल पर कूद रही थी। मैं इन पंडित जी को कितना भला आदमी समझती थी। पर अब मालूम हुआ कि ये भी रंगे हुए सियार हैं। अपने घर के सिवा अब मेरा कोई ठिकाना नहीं है। मुझे दूसरों की चिरौरी करने की ज़रूरत ही क्या? क्या मेरा कोई घर नहीं था? क्या मैं इनके घर जन्म काटने आई थी? दो चार दिन में जब उनका क्रोध शांत हो जाता, आप ही चली जाती। ओह, नारायण, क्रोध में बुद्धि कैसी भ्रष्ट हो जाती है। मुझे इनके घर में भूल कर भी न आना चाहिए था। मैंने अपने पांव में आप ही कुलाढ़ी मारी। वो अपने मन में न जाने क्या समझते होंगे। ये सोचते हुए सुमन आगे चली, पर थोड़ी दूर चलकर उसके विचारों ने फिर पलटा खाया। मैं कहाँ जा रही हूँ? वो अब मुझे कदापि घर में न घुसने देंगे। मैंने कितनी विनती की, पर उन्होंने एक न सुनी। जब केवल रात को कई घंटे की देर हो जाने से उन्हें इतना संदेह हो गया तो अब मुझे पूरे चौबीस घंटे हो चुके हैं और मैं शामत की मारी वहीं आई जहाँ मुझे न आना चाहिए था। वो तो अब मुझे दूर ही से दुत्कार देंगे। ये दुत्कार क्यों सहूं? मुझे कहीं रहने का स्थान चाहिए। खाने भर को किसी न किसी तरह कमा लूँगी। कपड़े भी सीऊँगी तो खाने भर को मिल जाएगा। फिर किसी की धौंस क्यों सहूं? इनके यहाँ मुझे कौन सा सुख था? व्यर्थ में एक बेड़ी पैरों में पड़ी हुई थी और लोक लाज से मुझे वो रख भी ले तो उठते बैठते ताने दिया करेंगे। बस चलकर एक मकान ठीक कर लूँ। भोली क्या मेरे साथ इतना भी सलूक न करेगी? वो मुझे अपने घर बार बार बुलाती थी, क्या इतनी दया भी न करेगी? अमोला चली जाऊँ तो कैसा हो? लेकिन वहाँ पर कौन बैठा हुआ है? अम्मा मर गई, शांता है, उसी का निर्वाह होना कठिन है। मुझे कौन पूछने वाला है? मामी जीने न देंगी, छेद छेद कर मार डालेंगी। चलूँ, भोली से कहूँ, देखो क्या कहती है। कुछ न हुआ तो गंगा तो कहीं नहीं गई है। ये निश्चय करके सुमन भोली के घर चली। इधर उधर ताकती थी कि कहीं गजाधर न आता हो। भोली के द्वार पर पहुंचकर सुमन ने सोचा, इसके यहाँ क्यों जाऊँ? किसी पड़ोसिन के घर जाने से काम न चलेगा।
इतने में भोली ने उसे देखा और इशारे से ऊपर बुलाया। सुमन ऊपर चली गई। भोली का कमरा देखकर सुमन की आँखें खुल गईं। एक बार वो पहले भी आई थी, लेकिन नीचे के आँगन से ही लौट गई थी। कमरा फर्श, मसनद, चित्रों और शीशे के सामानों से सजा हुआ था। एक छोटी सी चौकी पर चांदी का पानदान रखा हुआ था। दूसरी चौकी पर चांदी की तश्तरी और चांदी का एक गिलास रखा हुआ था। सुमन ये सामान देखकर दंग रह गई। भोली ने पूछा, आज ये संदूक लिए इधर कहाँ से आ रही थी? सुमन, ये राम कहानी फिर कहूँगी। इस समय तुम मेरे ऊपर कृपा करो कि मेरे लिए कहीं अलग एक छोटा सा मकान ठीक करा दो। मैं उसमें रहना चाहती हूँ। भोली ने विस्मित होकर कहा, ये क्यों? क्या शौहर से लड़ाई हो गई है? सुमन, नहीं, लड़ाई की क्या बात है? अपना जी ही तो है। भोली, जरा मेरे सामने ताको। हाँ, चेहरा साफ़ कह रहा है, क्या बात हुई? सुमन, सच कहती हूँ, कोई बात नहीं है। अगर अपने रहने से किसी को कोई तकलीफ़ हो तो क्यों रहे? भोली, अरे तो मुझसे साफ़ साफ़ कहती क्यों नहीं? किस बात पर बिगड़े हैं? सुमन, बिगड़ने की कोई बात नहीं है। जब बिगड़ ही गए तो क्या रह गया? भोली, तुम लाख छिपाओ, मैं ताड़ गई सुमन, बुरा ना मानो तो कह दूँ। मैं जानती थी कि कभी न कभी तुमसे खटकेगी ज़रूर। एक गाड़ी में कहीं अरबी घोड़ी और लद्दू टट्टू जुत सकते हैं। तुम्हें तो किसी बड़े घर की रानी बनना चाहिए था, मगर पाले पड़ी एक खूसट के, जो तुम्हारा पैर धोने लायक भी नहीं। तुम ही हो कि औने बाह कर रही हो। दूसरी होती तो मियाँ पर लात मारकर कभी की चली गई होती। अगर अल्लाह ताला ने तुम्हारी शक्ल सूरत मुझे दी होती तो मैंने अब तक सोने की दीवार खड़ी कर ली होती। मगर मालूम नहीं तुम्हारी तबीयत कैसी है। तुमने शायद अच्छी तालीम नहीं पाई। सुमन, मैं दो साल तक एक ईसाई लेडी से पढ़ चुकी हूँ। भोली, दो तीन साल की और कसर रह गई। इतने दिन और पढ़ लेती तो फिर ये ताक न लगी रहती। मालूम हो जाता कि हमारी ज़िंदगी का क्या मकसद है। हमें ज़िंदगी का लुत्फ कैसे उठाना चाहिए? हम कोई भेड़ बकरी तो नहीं कि माँ बाप जिसके गले मर दें, बस उसी की हो रहे। अगर अल्लाह को मंजूर होता कि तुम मुसीबतें झेलो तो तुम्हें परियों की सूरत क्यों देता? ये बेहुदा रिवाज यहीं के लोगों में है और औरतों को इतना जलील समझते हैं। नहीं तो और सब मुल्कों में औरतें आज़ाद हैं, अपनी पसंद से शादी करती हैं और जब रास नहीं आती तो तलाक दे देती हैं। लेकिन हम सब वही पुरानी लकीर पीटे जा रही हैं। सुमन ने सोचकर कहा, क्या करूँ बहन, लोकलाज का डर है, नहीं तो आराम से रहना किसे बुरा मालूम होता है।
भोली, ये सब उसी जिहालत का नतीजा है। मेरे माँ बाप ने मुझे एक बूढ़े मियाँ के गले बाँध दिया था। उसके यहाँ दौलत थी और सब तरह का आराम था, लेकिन उसकी सूरत से मुझे नफरत थी। मैंने किसी तरह छह महीने तो काटे, आखिर निकल खड़ी हुई। ज़िंदगी जैसी नियामत रो रो कर दिन काटने के लिए नहीं दी गई है। ज़िंदगी का कुछ मज़ा ही न मिला तो उससे फ़ायदा ही क्या। पहले मुझे भी डर लगता था कि बड़ी बदनामी होगी, लोग मुझे जलील समझेंगे, लेकिन घर से निकलने की देरी थी। फिर तो मेरा वो रंग जमा कि अच्छी अच्छी खुशामदें करने लगे। गाना मैंने घर पर ही सीखा था, कुछ और सीख लिया, बस सारे शहर में धूम मच गई। आज यहाँ कौन रईस, कौन महाजन, कौन मौलवी, कौन पंडित ऐसा है जो मेरे तलुए सहलाने में अपनी इज़्ज़त न समझे। मंदिरों में, ठाकुर द्वारों में मेरे मुजरे होते हैं, लोग मिन्नतें करके ले जाते हैं। इसे मैं अपनी बेइज्जती कैसे समझूं? अभी एक आदमी भेज दूँ तो तुम्हारे कृष्ण मंदिर के महंत जी दौड़े चले आवे। अगर कोई इसे बेइज्जती समझे तो समझा करे। सुमन, भला ये गाना कितने दिन में आ जाएगा? भोली, तुम्हें छह महीने में आ जाएगा। यहाँ गाने को कौन पूछता है? ध्रुपद और तिल्लाने की ज़रूरत ही नहीं, बस चलती हुई गजलों की धूम है। दो चार ठुमरियाँ और कुछ थिएटर के गाने आ जाएँ और बस फिर तुम ही तुम हो। यहाँ तो अच्छी सूरत और मज़ेदार बातें चाहिए, तो खुदा ने ये दोनों बातें तुम में कूट कूट कर भर दी हैं। मैं कसम खाकर कहती हूँ सुमन, तुम एक बार इस लोहे की जंजीर को तोड़ दो, फिर देखो लोग कैसे दीवानों की तरह दौड़ते हैं। सुमन ने चिंतित भाव से कहा, यही बुरा मालूम होता है कि। भोली, हाँ हाँ कहो, यही कहना चाहती हूँ ना कि ऐरे गैरे सबसे बेशर्मी करनी पड़ती है। शुरू में मुझे भी यही झिझक होती थी, मगर बात को मालूम हुआ कि ये ख्याल ही ख्याल है। यहाँ ऐरे गैरे के आने की हिम्मत ही नहीं होती। यहाँ तो सिर्फ रईस लोग आते हैं, बस उन्हें फंसाए रखना चाहिए। अगर शरीफ है तब तो तबीयत आप ही आप उससे मिल जाती है और बेशर्मी का ध्यान भी नहीं होता। लेकिन अगर उससे अपनी तबीयत न मिले तो उसे बातों में लगाए रहो, जहाँ तक उसे नोचते खसोटते बने, नोचो खसोटो। आखिर को वो परेशान होकर खुद ही चला जाएगा, उसके दूसरे भाई और आप हंसेंगे। फिर पहले पहल तो झिझक होती ही है, क्या शौहर से नहीं होती? जिस तरह धीरे धीरे उसके साथ झिझक दूर होती है, उसी तरह यहाँ होती है। सुमन ने मुस्कुराकर कहा, तुम मेरे लिए एक मकान तो ठीक कर दो। भोली ने ताड़ लिया कि मछली चारा कुतरने लगी, अब शिस्त को कड़ा करने की जरूरत है। बोली, तुम्हारे लिए यही घर हाजिर है, आराम से रहो।
सुमन, तुम्हारे साथ न रहूँगी। भोली, बदनाम हो जाओगी क्यों? सुमन, झेप कर, नहीं, ये बात नहीं। भोली, खानदान की नाक कट जाएगी। सुमन, तुम तो हँसी उड़ाती हो। भोली, फिर क्या, पंडित गजाधर प्रसाद पांडे नाराज़ हो जाएँगे? सुमन, अब मैं तुमसे क्या कहूँ? सुमन के पास यद्यपि भोली को जवाब देने के लिए कोई दलील न थी। भोली ने उसकी शंकाओं का मज़ाक उड़ाकर उन्हें पहले से ही निर्बल कर दिया था। यद्यपि अधर्म और दुराचार से मनुष्य को जो स्वाभाविक घृणा होती है, वो उसके हृदय को डवाडोल कर रही थी। वो इस समय अपने भावों को शब्दों में न कह सकती थी। उसकी दशा उस मनुष्य की सी थी जो किसी बाग में पके फल को देखकर ललचाता है, पर माली के न रहते हुए भी उन्हें तोड़ नहीं सकता। इतने में भोली ने कहा तो कितने किराए तक का मकान चाहती हो? मैं अभी अपने मामा को बुलाकर ताकीद कर दूँ? सुमन, यही दो तीन रुपए। भोली, और क्या करोगे? सुमन, सिलाई का काम कर सकती हूँ। भोली, और अकेले ही रहोगी? सुमन, हाँ, और कौन है? भोली, कैसी बच्चों की सी बातें कर रही हो? अरे पगली, आँखों से देखकर अंधी बनती है। भला अकेले घर में एक दिन तेरा निबाह होगा? दिन दहाड़े आबरू लुट जाएगी। इससे तो हज़ार दर्जे यही अच्छा है कि अपने शौहर ही के पास चली जाओ। सुमन, उसकी तो सूरत देखने को जी नहीं चाहता। अब तुमसे क्या छिपाऊं? अभी परसों वकील साहब के यहाँ तुम्हारा मुजरा हुआ था। उसकी स्त्री मुझसे प्रेम रखती है। उन्होंने मुझे मुजरा देखने को बुलाया और बारह एक बजे तक मुझे आने न दिया। जब तुम्हारा गाना खत्म हो चुका तो मैं घर आई। बस इतनी सी बात पर वो इतने बिगड़े कि जो मुँह में आया बकते रहे। यहाँ तक कि वकील साहब से भी पाप लगा दिया। कहने लगे, चली जा, अब सूरत न दिखाना। बहन, मैं ईश्वर को बीच देकर कहती हूँ, मैंने उन्हें मनाने का बड़ा यत्न किया। रोई, पैर पड़ी, पर उन्होंने घर से निकाल ही दिया। अपने घर में कोई नहीं रखता तो क्या ज़बरदस्ती है? वकील साहब के घर गई कि दस पाँच दिन रहूँगी, फिर जैसा होगा देखा जाएगा। पर इस निर्दयी ने वकील साहब को बदनाम कर डाला। उन्होंने मुझे कहला भेजा कि यहाँ से चली जाओ। बहन, और सब दुख था, पर यह संतोष तो था कि नारायण इज़्ज़त से निभाए जाते हैं, पर कलंक की कालिख मुँह में लग गई। अब चाहे सिर पर जो कुछ पड़े, पर उस घर में न जाऊँगी।
ये कहते कहते सुमन की आँखें भर आईं। भोली ने दिलासा देकर कहा अच्छा पहले हाथ मुँह तो धो डालो, कुछ नाश्ता कर लो, फिर सलाह होगी। मालूम होता है तुम्हें रात भर नींद नहीं आई। सुमन, यहाँ पानी मिल जाएगा? भोली ने मुस्कुराकर कहा, सब इंतज़ाम हो जाएगा। मेरा कहार हिंदू है, यहाँ कितने ही हिंदू आया करते हैं, उनके लिए एक हिंदू कहार रख लिया है। भोली की बूढ़ी मामी सुमन को गुसलखाने में ले गई। वहाँ उसने साबुन से स्नान किया। तब मामी ने उसके बाल गूथे, एक नई रेशमी साड़ी पहनने के लिए लाई। सुमन जब ऊपर आई और भोली ने उसे देखा तो मुस्कुराकर बोली, जरा जाकर आईने में मुँह देख लो। सुमन शीशे के सामने गई। उसे मालूम हुआ कि सौंदर्य की मूर्ति सामने खड़ी है। सुमन अपने को कभी इतना सुंदर न समझती थी। लज्जायुक्त अभिमान से मुख कमल खिल उठा और आँखों में नशा छा गया। वो एक कोच पर लेट गई। भोली ने अपनी मामी से कहा, क्यों जहूरन? अब तो सेठ जी आ जाएँगे पंजे में। जहूरन बोली, तलवे सहलाएँगे तलवे। थोड़ी देर में कहार मिठाइयाँ लाया। सुमन ने जलपान किया, पान खाया और फिर आईने के सामने खड़ी हो गई। उसने अपने मन में कहा, ये सुख छोड़कर उस अंधेरी कोठरी में क्यों रहूँ? भोली ने कहा, गजाधर शायद मुझसे तुम्हारे बारे में कुछ पूछे तो क्या कह दूँगी? सुमन ने कहा, कहला देना कि यहाँ नहीं है। भोली का मनोरथ पूरा हो गया। उसे निश्चय हो गया कि सेठ बलभद्र दास, जो अब तक मुझसे कन्नी काटते फिरते थे, इस लावण्यमयी सुंदरी पर भ्रमर की भांति मंडराएँगे। सुमन की दशा उस लोभी डॉक्टर की सी थी, जो अपने किसी रोगी मित्र को देखने जाता है और फीस के रुपए अपने हाथों से नहीं लेता। संकोचवश कहता है, इसकी क्या ज़रूरत है? लेकिन जब रुपए उसकी जेब में डाल दिए जाते हैं तो हर्ष से मुस्कुराता हुआ घर की राह लेता है। अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद के लिखे उपन्यास, सेवा सदन के ग्यारहवें भाग को मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।